Hello everyone, Good morning, Namaskar, 3 April 2022 और The Hindu News Analysis में आपका स्वागत है, अगर आप इस न्यूजपेपर की PDF को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आपको मिलेगी टेलिग्राम पर जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाएगा, या सीधा परिवर्तना ये सकेडिमे टेलिग्राम पर लिखकर भी आप लोग सर्च कर सकते हैं, सबसे पहले बात करेंगे, इंडिया और अस्ट्रेलिया के बीच में एक ट्रेड डिल हुई है, और इसका मकसद क्या है कि पांथ साल में आने वाले पांथ साल में जो बाइलेटरल ट्रेड है, यानि दोविपक्षे जो पार होता है, उसको डब करना है, इसके अलावा इसकी क्या सिगिनिफिजेंट है, उसके बारे हम बात करेंगे, इससे पहले मैं आपको बता दू, देखो भारत कई सारी कंट्रीज के साथ फ्री ट्रेड अग्रिमेंट को लेकर कंसल्टेशन कर रहा है, रिशनली हमने पढ़ा था, युनाइटिड अ आस्टेलिया के बीच में जो ट्रेड है, उसको डबल करना, ये इसका इनिसेट्व है, क्या सिगनिफिजेंट है इस एकनोमिक प्रेक्ट की भारत के लिए और आस्टेलिया के लिए, ये क्यूं इंपोर्टन है क्योंकि अगर आप देखेंगे, आस्टेलिया की भी चायना से बहुत जाद अच्छे इन relation नहीं है और इंडिया के भी political perspective से अच्छे नहीं economic perspective से अगर बात करें तो इंडिया और चाइना के बीच में जो trade है bilateral trade 125 billion dollar से जादा है तो economic front पर आप relation कह सकते हैं लेगिन politically अभी भी इंडिया और चाइना के बीच में dispute है यहाँ पर बात की जारी है कि इंडिया अस्टेलिया economic cooperation and trade agreement हुआ है इसका मकसद यह है कि दोनों countries की बीच में trade को increase करना है और खासकार labor intensive sector जो है वो इसको benefit करेगा और इसके लावा यहाँ पर बताया गया इंडिया के जो chief है और yoga teacher उनको भी अस्टेलिया में benefit मिलेगा यहाँ पर कुछ important जानकारी बताएगी जैसे labor intensive जो इंडियान सेक्टर जैसे textile है जैम सिविल्री है leather food and farm produce है यह automobile इनको benefit होगा Australian coal mineral or wine इनको easily entry मिलेगी देखो कोईले को लेकर भारत की import पर अभी भी dependency हलकी कोईला भारत में अच्छा खासा production होता बट जो हमें अच्छी quality का कोईला चाहिए वो import अभी करते हैं shopping coal हम काफी import करते हैं इसके लाबा यहाँ पर एक तरीके से इसको लेकर भी discussion हो रहे है कि जो Australian side से विस्की या जितनी वी alcoholic beverages है उनको इंडिया में entry मिले इसको लेकर भी trade को लेकर discussion है इसके बाद यहाँ पर Indian student जो पढ़ने जाएंगे उनको work विजाए भी एक तरीके से permit किया जाएगा two to four year इसके बाद business, communication, construction, engineering services जो वो benefit मिलेगी और fast track approval को लेकर काम किया जाएगा खासकर generic और biosimilar medicines के perspective में यह कुछ बाते इसके अंदर बताए गई है ठीक है इसके बाद यह विजिट important क्यों थी यह एक agreement क्यों important है उसके अपने माइन है दोनों countries ने यह target रखा है कि 50 billion dollar का trade को improvement करना है यानि अब 25 billion dollar का trade अगर हो रहा है तो इसको double करना 50 billion dollar तक इंडिया और चाहिना का हमने discussion किया UAE का target है कि 100 billion dollar तक का trade करना है तो इसको भारत की तरफ से बोलागे कि watershed moment है यानि एक historical moment है दोनों countries के ties में यह contribute करेगा Indo-Pacific region के अंदर supply chain की resilience को लेकर देखो अगर आप देखें कि COVID-19 को दराने की issue काफी ज़्यादा create हो गया था जब चाइना में restriction लगे तो बहुत सारी country चाइना के क्यों पर depend है चाइना में अगर supply chain disturb हो जाएगी तो यह पूरा एक तरीके से disturb कर देता cycle को ही इसी context में Australia, Japan और India ने supply chain initiative नाम से के agreement भी किया था यहाँ पर यह भी बताया गया कि दोनों country जो है यहाँ पर वही जो सेम चीज़ें major economies के रूप में farmers के लिए manufacturers के लिए या जो producer होते उनके लिए एक important role play करेगा और बहुत सारी चीज़ों को duty free access में लेगी या zero duty उनके उपर लगेगी या tariff उनके उपर ने के वराबर एक next page पर एक mention किया गया है जो seven or eight number page होगा उसके बारे मैं आपको यहीं बता देता हूँ देखो अस्टेलिया भारत से चाहता था कि regional comprehensive economic partnership में एक तरीके से इंडिया मेंबर बने regional comprehensive economic partnership है क्या basically free trade agreement ही आप कह सकते है जो यह 10 आशियन कंट्री है और 5 कंट्री आती जिसमें Australia इस इसके बाद New Zealand, Japan, South Korea और China यह total आती 15 कंट्री भारत से उमीद थे कि इसमें जोइन करेगा बट भारत ने जोइन नहीं किया क्योंकि एक तो origin का issue है और दूसरा भारत का है वान था कि अगर हम इसको जोइन करते हैं तो जो Chinese items है वो dump करके इंडिया के अंदर आएगी और उसका impact भारत के local traders पर पड़ेगा हाला कि debate काफी जादा है कि भारत को join करना चाहिए कि नहीं लेकिन यह वाली जो geographical location है बहुत जादा important है और कई बार news में है recently हमने पड़ा था कि Solomon Island को लेकर काफी जादा news में है क्योंकि इस particular area में debate यह हुई थी कि China अपना military base बना सकता है और इस context में यह इसलिए भी important है coral sea को लेकर Australia news में है जो great barrier reef है इसी context में भी news में है तो geographical question आपको देखने को मिल सकता है इस particular area के perspective से इसके बाद बात करेंगे पाकिस्तानी army chief उन्होंने यह बोला है कि भाई बाहरत के साथ बातचित करिए talks करिए बड़ी interesting चीज़े है पाकिस्तान में अगर आप historically देखेंगे जब से पाकिस्तानी नामक अलग से country बनी है 1947 से ही पाकिस्तान में democracy और military इनका combined रहा है यानि कई वह आपने ऐसे सुना होगा जैसे कोई post होती है तो यहाँ पर democracy कम military rule आपको ज्यादा देखने को मिलेगा और लगभग 50% military rule ही रहा है बड़ी interesting बात है देश की foreign policy के बारे में बात कर आर्मी चीफ ये थोड़ा अजीव लगता है कभी भी आपने इंडिया के जो आर्मी परसनल्स होते हैं चाहे नेवी हो या आर्मी हो या एरफोर्स हो कभी भी foreign policy के बारे में discussion नहीं करते होगे यहाँ पर दो चीज़े आपको समझने पड़ेगा एक होता well established democracy और दूसरा होत यह चीजे उसी तरीके से इन्होंने क्या बोला कि भाई भारत के साथ जो हो discussion करें और इसमें जितने भी issues चाहे कस्मीर issue dispute दोनों countries के वेच में उनको लेकर भारत के साथ dialogue हमें करना चाहिए और peaceful settlement जो हो इन चीज़ों को होना चाहिए हम नहीं चाहते कि flames of fire जो इस पूरी region के अंदर एक तरीकी से आग लगती रहे या बोल सकते हैं कि वही जो issues है इस dispute है उसको कहीं कहीं continue करते रहे इसी perspective में नहीं कस्मीर dispute को solution को लेकर हो even उन्होंने suggest किया कि trilateral dialogue हो क्योंकि भारत का पाकिस्तान और चाहिना दोनों के साथ dispute है तो उन्होंने कहा कि इंडिया चाहिना border और इंडिया पाकिस्तान बोडर दोनों पर dispute है तो क्यों नहीं चाहिना इंडिया पाकिस्तान एक dialogue में इसके तुरू एक चीजों को sort out के अजास के हलाकि इस तरह के statement की कितनी importance होगी इंडिया में ये आने वाले टाइम में पता चलेगा लेकिन यहाँ पर देखिए पाकिस सरकार में समर्तन नहीं है इन्होंने ये का कि मुझे तीन option दिये गए थे कि या तो यहाँ पर इन्होंने एक word mention किया क्योंकि direct army का नाम नहीं दे सकते established के perspective से कि मुझे तीन option दिये गए resignation, no confidence या election आप इन में से क्या select करेंगे और इसके बाद यहाँ पर आप देखिए इन्ह इन्होंने बोला कि हम रशिया को condemn करते हैं, यूकरेन का समर्थन करते हैं, यूएस के साथ जाते हैं, तो बहुत सारी चीज़े है, foreign policy में इस तरह की statement देना इनके अपने माइने हैं, और जब country का कोई भी किसी post पर, designated post पर होता है, वो इस तरह की statement देता है, तो इसके impact जो है वो दोनों countries के foreign relation पर भी पढ़ते हैं, इसके बाद यहाँ पर आप देखेंगे, देखो, अनाचल प्रदेश के अंदर soldiers ने दो civilian को shoot कर दिया, यानि उनके उपर एक तरह के से fire हुआ, और अच्छी news यह है कि death नहीं हुई, casualties नहीं हुई, लेकिन दो important चीज़, अगर आप द देखो के नागालेंड के अंदर, मौन डिस्टिक के अंदर लगा, 14 civilian की death होगी थी, इस तरह के event में, इसी तरह के से अनाचल प्रदेश में भी by mistake fire हुआ, आर्मी को लगा कि यह extremist है, देखो, आर्मी को जो input दिया जाता है, वो दिया जाता, locals के द्वारा, कई बार input mechanism अगर fail कर जाता, या accurate नहीं होता, तो इस तरह की event होती है, तो हमें यह ensure करना पड़ेगा, कि civilian की casualties बिल्कुल नहीं होने चाहिए, और दूसरा, हमें यह भी ensure करना है, कि आर्मी को जो input मिलता है, क्योंकि बहुत सारे insurgent इस तरह की group आपको active नजर आएंगे, उनको counter भी करना है, त balance create करना पड़ेगा, तब ही एक तरीके से इस चीज़ को लेकर, हम civilian, army और government के बीच में coordination जो हो, establishment कर पाएंगे, इसी तरीके से अगर आप देखेंगे, हलाकि बहुत ज्यादा comment नहीं करती, इंडिन आर्मी दुनिया की सबसे professional army में से एक है, बहुत ज्यादा comment नहीं करती, ल जंकर यहां पर indicate करी गई है, आप लोगों के लिए पहला क्योंशन है, जब हम अरुनाचल प्रदेश के मारें बात कर रहे हैं, आप लोगों को नीचे comment करना है, कि अरुनाचल प्रदेश के अंदर अगर आप ब्रह्म पुतर रिवर देखेंगे, ब्रह्म पुतर रिवर अर के साहक नदी हैं, या subsidies है, या जो tributaries है, major right and left side से वो आप नीचे comment करेंगे, इसके बाद page नमबर 6 पे गर आप देखें, बहुत छोटी से लेकिन important information है, अटा पैडी करके एक जगह है, और इसमें बताया गया कि pre-historic relics जो है, वो point out करते हैं कि reverend settlement यहाँ पर हो सकते हैं, पोटरी साइड्स है, बूरियल यूरंस है, मेनहिरंस जो भवानी, सुरुवानी और कोडो मक्रा, पालम रिवर्स इस particular areas के अंदर जो आपको देखने को मिलेगी, तो यहाँ पर यह discovery of several pre-historic artifacts यहाँ पर देखने को मिले हैं, और यह indicate करती है कि केरला, तमिलाड़ इस particular area के अ discussion किया जा रहा है, अलाकि देखो बहुत सारी जिस जब लोगों को जानकारी नहीं होती है कि चीज़े है क्या, historical perspective में, तो उनको वो damage कर सकते हैं, और ऐसा हुआ भी यहाँ पर भी हुआ है, damage यहाँ पर भी हुआ है, और उसके बाद भी यह एक important historical connectivity को लेकर, pre-historical information के perspective से, त इसके बाद बात करेंगे page number 7 पर, यहाँ पर देखो, page number 1 से मैंने जो बताया था, वो repeat है, original comprehensive economic partnership के बारे में, यहाँ पर आप देखेंगे, इसके बाद पाकिस्तान के army chief की जो statement है, वो सारी चीज़े यहाँ पर हम अलड़ी cover कर चुके हैं, इन सब के बीच में, इंडिया ने नेपाल के bilateral relation में क्या हुआ है, क्या नई event हुई, उसके बारे में बात करेंगे, रिशनली नेपाल के प्राइमिस्टर सेर बाहुदर देवबा, यह इंडिया की विजिट पर है, बहुत सारी चीज़े यहाँ पर discussion करेगी, नेपाल के प्राइमिस्टर साब की जो पहली request थी कि भारत और नेपाल के बीच में जो border dispute है, border dispute कहाँ पर है, उसके बारे में बात करेंगे, इसको resolve करने के लिए step लीजिए, दोनों ने basically cross border relief link को एक तरीके से flag off किया, और दोनों country नेपाल और इंडिया अपने bilateral relation को कैसे improvement कर सकती है, इसको लेकर भी discussion किया गया, तो जानेंगे क्या-क्या important सीज़े हुई है, पहली बात तो इसके अंदर ये बताया गया, कि नेपाल जो है, 105th country बन गई है, जिसने international solar alliance, यानि अंतरास्टिय सोर संगठन, जिसका headquarter गुरुगराम के अंदर है, हर्याना के अंदर, और यहाँ पर agreement किया कि हम इसकी member country बनेंगी, इसके अला बोला जाता है, इसको, काला पानी, लीपू लेक और लिम्प्यो धुरा करके जो एरिया है उत्राखन की territory के अंदर, इसको लेकर नेपाल क्लेम करता है, हिस्टोरिकली कोई सिगोली की ट्रीटी है, उसके थूरू ये एरिया नेपाल का हिसा था, इसी चीज को लेकर 2019 से, बताया गया था कि joint decision होना चाहिए, और एक mechanism जो foreign secretaries के अंडर हो, इसको लेकर discussion करें, नेपाल ने पहले ही बताया था कि foreign secretary को लेकर जो mechanism है, discuss करें, बोर्ड डिश्प्यूट में, खासकर काला पानी वाला एरिया को लेकर, भारत की तरफ से कहा गया, कि इस issue को politicization नहीं करना, राजनिती कर नहीं होना चाहिए, इस तरह की issues का, यह बहुत जादा important होते हैं, और क्योंकि वहाँ पर election होगे, तो possible election के अंदर इस तरह की चीज़ें भी होगी, भारत ने cross, एक तरीके से cross border, जो है वो, गोज, जयानेगर, कुर्था, रिल निंक को establishment करने को लेकर integration किया, भा नेपाल के bilateral relation में, तो प्राइमिस्टर इंडिया के और प्राइमिस्टर नेपाल के, इन्होंने integrate किया, 90 किलोमेटर लोंग 132 KVDS, सोलू corridor, transmission line, और इसके बाद सब स्टेशन, इसको लेकर announcement किया गया, भारत और नेपाल के बीच में, क्योंकि agriculture दोनों के लिए important है, तो fertilizer भारत से जो supply होते हैं, उसको agreement को लेकर भी enable किया गया, भारत और नेपाल के बीच में agreement ये हुआ है, कि नेपाल भारत से 2,10,000 metric ton of chemical fertilizer खरीदेगा annually, import करेगा हर साल, तो ये एक important है, हलाकि fertilizer को लेकर इंडिया में भी issues है, और fertilizer को लेकर issues और advance हो सकते, क्योंकि fertilizer का एक source जो है, वो हमा पर अगर हमारा trade mechanism थोड़ा disturb होता, तो उसका भी impact आने वाले time में आपको देखने को मिल सकता है, तो दोनों के लिए बहुत important है, पूरा का पूरा ये issue, अब आप लोगों के लिए second question है, जब हम बात कर रहें, international solar alliance के बारे में, ये जो international solar alliance है, ये कौन सी historical और important treaty या एक agreement के थ ये एक important आपको हिंड देदू कि environment का बहुत important event हुआ था environment को लेकर, और दुनिया भर की countries ने agreement किया था, कि 2030 तक काफी हद तक हम control करेंगे, एक तरीके से greenhouse के emission को लेकर, इसके बाद बात करेंगे, इंडिया और रश्या के बेच में, defense perspective से, इंडियन आर्मी ने induct किया, रश्यन manpad करके, manpad का मतलब है, man potable air defense system को induct कर दिया है, और इसके अलावा यहां पर यह बताया गया कि, जिसको small number of iglite system, यह भारत जो है procurement करने को लेकर, या इंडियन आर्मी emergency procurement इसकी की है, इंडियन आर्मी को या armed forces को 300 क्रोड रुपे की, तक की emergency procurement करने को authorized किया गया है, बिना किसी क कोई procedure किया, यानि इंडियन आर्मी induct कर सकती है, 300 क्रोड रुपे की कोई भी procurement, उसके लिए कोई procedure जो है, नहीं होगा, यानि बहुत ज़्यादा permissions की requirement नहीं है, इसके बाद यहां पर बताया गया कि, इगला S system जो है, इसको लेकर, एक तरीके से discussion में है, और यह deal हलाकि pending defense system है, इसको वशोराड करके भी आप बोल सकते हैं, ठीक है, तो 2020 में contract हुआ बहुत सारी चीज़ इसके अंदर है, 24 launcher, 216 missile और testing equipment इसके अंदर include होंगे, यह जो चीज़ें है, कितने equipment है, कितने नहीं, यह ज़्यादा important नहीं है, defense के perspective से भी, हाँ अगर आप particular defense examination की तयारी कर र requirement के लिए 300 क्रोड रुपे तक का urgent basis वो खरीद सकती है, बिना किसे further clearance को लेकर यह एक तरीके से, में गरीज़ें हमने set किया था, इसके लाबा भारत और रशिया जो है, वो कैसे western sanction को, US के sanction को bypass करके, अपने trade को या payment को indicate कर सकते, खास कर, रुपी, रूबल payment के तुरू, और य जो company के साथ discussion हुआ था, फाइनली Russian companies को जो agreement मिला था, यह बहुत important है, वशो रोड करके, क्योंकि इसके maximum range 6 km है, altitude 3 km है, और यह सारी वाइदर capabilities के अंदर काम कर सकता है, तो यह urgent need है कि हमें replacement करना अपने system को, और यह game changer हो सकता है कि army के combat aircraft को, helicopters को, या multi-layer air defense के against एक defense की एक तर setup करता है, तो भारत के defense perspective से, Indian army के perspective से, काफी जादा important है, इसके बाद बात करेंगे कि Ukraine और Russia के बीच में जो conflict है, उसके बात जो है, वो wheat की supply या गेहूं की supply को लेकर एक cycle होता, वो disturb हुआ होगा, और उसी context में, क्या आने वाले time में, जो gap create होगा, या एक vacuum create होगा, उसको fill करन करने के लिए, इंडिया की important country बनेगा, यहाँ पर कई सारी issues को लेकर discussion करेंगे, सबसे पहले बात करेंगे, कि भारत की presence क्या है, international export के अंदर, दुनिया में, अगर आप देखें, 25% के आजपास, युक्रेन और Russia ही supply करते हैं, यह major countries है, इसके बाद European Union, United States, Canada, Australia, यह important countries हो, supply करत पाकिस्तान, सर्विया, United Kingdom, मेक्सिको, चाइना, अलगी भारत का जो share है, वो बहुत कम है, 12.6 metric ton, जो हम लोग यह हूँ, export करते हैं, इसका एक बड़ा reason यह भी है, कि भारत में, इंडिया की खुद की population बहुत जादा है, और consumption यहाँ पर बहुत जादा है, तो इस connection में बताय और इसी context में, यहाँ पर food security campaigner के perspective में बताया गया, कि अगर भारत export करने के बारे में सोच भी रहा है, तो हमें domestic consumption को पहले ध्यान में रखना पड़ेगा, और इसी context में बताया गया, कि Russia और Ukraine, 183 million ton, metric ton, जो है वो यहाँ पर supply करता है, इसी तरीके से अगर आप पूरे scenario में द भी बड़े सिंख्या में export करती है, गिहों को, तो आने वाले time में, बहुत सारी countries को जो काफियात तक rely करती है, Russia और Ukraine से गिहों को लेकर, many countries अफ्रीका, West Asia, South East Asia, Russian और Ukraine पर, तो यह एक तरीके से alternate source के ओपर indicate कर सकती है, जैसे यहाँ पर यह बताया गया, कि इन में, अगर आप requirement के perspective से देखते हैं, इंडोनेशिया जो second largest importer है, जिसमें 30% dependency है, किसके ओपर, एक तरीके से गिहों के ओपर, इसी तरीके सबसे ज़्यादा इंपोर्ट पर dependency इजिप्ट की, 93% इंपोर्ट करता है, सुदान 60%, तंजानिया 64, लीविया 53%, तुनेशिया 52%, वेस्ट एशन कंट् लेवनान 77%, 750%, युए 42%, इन दो कंट्री के ओपर डिपेंड है, यह जो percentage दी गई है, इसको याद करना ज़रूरी नहीं, जिस्टिक अंडरस्टेंडिंग के लिए है, इसके बाद भारत की तरफ से, एपेडा एगरिकल्चर एंड प्रोसिड फूड प्रोसेस्ट फूड प्र लंगना देश, थाइलेंड, फिलिपिन्स, मरोक्को और तंजानिया, यह कोछ चीज़ें बताएगी, इसके बाद यहाँ पर यह बताया गया, कि ठीक है, आपको सप्लाई करनी है, यह अच्छी बात है, प्रोडक्शन अच्छा होने की पोसिबिलिटी माज टु मई के बीच में, लेकिन यहाँ पर दो important बाते बताएगी है, हमें आप export करना चाहते करें कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन यहाँ पर बताया गया कि सबसे पहले हमें ensure करना पड़ेगा, कि हमारा public distribution system उसमें कोई disturbance create ना हो, हमारी जोसकी में परधान मंतरी, ग्रीब के लिए नानी होजना, इसको लेकर कोई disturbance नहीं होना चाहिए, और overall आप इसमें यह भी ensure करें कि farmers को MSP से ज़्यादा price मिले, minimum spot price से ज़्यादा मिले, overall farmers को भी इसका benefit मिलना चाहिए, यह भी जनकारी जो हो दी गई, इसके बाद कुछ objections भी, क्या इस तरह की issues को लेकर world trade organization के अंदर objection हो सकते हैं, क्यो UPSC PLIMS में as it is a question पूछ लिया था कि peace clause कि international organization से related है, तो यह WTO से related है, WTO UPSC PLIMS का one of the favorite organization है, तो यहाँ पर बताया गया कि WTO की जो ministerial meeting होई थी 2014 में, उसमें adopt किया गया था, लेकिन यह भारत को export करने से नहीं रोक रहा है, कि भारत अगर export कर रहा है, तो इसका एक target है कि दुन और इसका और रोल यह भी बताया गया कि farmers को इसका benefit मिला चाहिए, ऐसा नहीं कि सरकार export करें और किसानों को इसका फाइदा नहीं होना चाहिए, ठीक है, इसके बाद एक छोटी सी important यहाँ पर information है, Government 6 Supreme Court rolling on minor anti-spitry bill, anti-spitry का मतलब होता अग्रिम जमानत, ठीक है, और यह बात की जा रही है, minor के perspective में, यानि जो 18 साल से नीचे child है, juvenile है, उस case के context में, और यह क्यों important है, क्योंकि इसको लेकर debate हो रही है कि जो एक fundamental right है to personal liberty of minor उसके बारे में, और इसमें जो एक criminal procedure for juvenile के अंदर section 438 के बारे में discussion किया गया, 2015 में juvenile justice act बनाया गया, लेकिन तब anti-spitry bill के बार article 21 right to life के बारे में discussion किया जाता है, और इसके बारे में, अलग-अलग high courts की जो judgments आई है, उस context में, supreme court के लेकर सरकार निकार कि बाई आप एक simple to the point judgment दे, ताकि इसको लेकर decision जो हो वो लिया जासके, इसे तरीके से model rules of 2016 हो, या various rules जो है कि क्या किसी बच्चे को arrest किया जा सकता है लोकप के अंदर या जेल के अंदर डाला जा सकता है, तो बहुत सारे इसके impact पड़ सकते हैं, इस context में, minors के लिए anticipatory bills को लेकर जो rights है, उसको लेकर supreme court इस पूरे scenario क्या सोचता है, ये बहुत important है, और juvenile justice act amendment किया गया था, बहुत important ये भी act है, general study paper 2 में direct सवाल हो सकता है, means के अंदर, इसके बाद कुछ छोटी छोटी information है, जैसे चाइना ने जन्टा रूल में, मिलिटरी जो रूल है, उसको sport किया इनों ने इसके बारे में जानकारी दी गही है, इमरान खान पाकिस्तान के प्राइमिस्टर कई दिनों से news में है, और सायद आज के बाद news में रहे, ब प्रोटेस्ट करिए, यहां पर आप गलियों में प्रोटेस्ट करिए, तो क्या पाकिस्तान के अंदर possibility हो सकती है, पाकिस्तान के अंदर civil war जैसी possibility भी हो सकती है, कि दो fraction एक दूसरे से collapse कर जाए, या इस तरीके से भिढ़ना सुरू हो जाए, इसी तरीके से, और इसके आप यहां पर possibility है कि military rule हो जाए, या possibility गयाने वाले टाइम में election हो, या possibility सबसे ज़्यादा यह है, कि फिलाल के लिए इनका जाना या इनको resignation देना लगवग लगवग तया हो चुका है, और इनको क्योंकि Parliament के अंदर majority नहीं है, तो इनको सत्ता छोड़ने पड़ेगी, इसके बोल रहे हैं कि यहां के जो प्रिजिडेंट है, गोट बाया, राजवाक से इनको resignation करना पड़ेगा, रिशेनली वहाँ पर, इनके residential house के against, तरीके से प्रोटेस्ट भी किया गया, बाद में emergency और curfew, वो सारी चीज़े लगव कीगी, चाइना ने back किया है, महिनवार के अंद इसके अलावा, मनिपूर और मिजोरम, ये चार स्टेट बाउंडरी शेर करते हैं, और important है, रिशेनली वीमिस्टेक मीटिंग के अंदर, पहली बार, जंटा रूल के बाद, या military रूल के बाद, महिनमार ने participation किया था, इस पूरे organization के अंदर, ठीक है, इसके अलावा, एक important country है, अफरिकार के अंदर, माली करके, यहाँ पर two zero three, एक तरीकी से मारे गए है, military operation की अंदर, और ये बहुत important है, साहिल के perspective में, देखो, मैं यहाँ पर कितने लोग मारे गए, कितने लोग नहीं मारे गए, उसके उपर नहीं जा रहा, मेरे लिए जो geographical important place है, वो है साहिल region, आ हाँ पर आप देखेंगे यह वाला, यह पूरा अफरिकन कॉंटिनेंट है, यह region जो इसको बला जाता है, साहिल region, इसमें बुर्कियों फासो है, कैमरून, चाड, गांबिया, गिनी मोर्टेनिया, माली, नाइजर, नाइजिरिया, सेनेगल, यह country आती है, और इस particular area माना जात मैं repeat कर रहा हूँ, UPSC PLIMS के लिए जो साहिल region है, यह बहुत important है, तो आप इसको कई बार यह आ चुका है, पूरे साल news में रहा है, तो possibility है 2022 का जब आप exam दें, तो इस तरह के सवाल भी आपको देखने को मिल सकते हैं, इसके बाद बात करेंगे science and technology में, science and technology में बहुत important कोई news तो नहीं है, लेकिन कुछ छोटी छोटी news जैसे, artificial intelligence को लेकर, कि artificial intelligence जो है, क्या inscription को पढ़ने में, या पुरारे टाइम पर जो inscription थे, जो कहीं न कहीं किसी वज़े से damage होगे, उसको उसके बाद जो gap create हुआ, उसको fill up करने के लिए क्या वो helpful हो सकते हैं, इसको लेकर एक study हु हो सकती है, क्योंकि ज्यादा बारिस होगी, ज्यादा बारिस होगी तो wildfires की, climate change के वज़े से wildfire होने की possibility भी है, sea level rise होने की possibility क्योंकि ice जो हर लगातार melt हो रही है, और उसका impact यह होगा, कि overall यह destabilize कर देगा, vegetation system को और destroy करेगा उसको, और rising sea level से slopes को, यानि जो ice slopes को कहीं न कही यह damage करेगा, इसके बारे में कुछ चोट चोड़ी studies over हुई है, इसके बाद जो page number 12 है, page number 12 पे जो पूरे week topic news में रहते हैं, उसे के बारे में discussion किया जाता है, जैसे जो भी यहाँ topic है, अल्रेडी हमने पूरे week अच्छे से discussion करें, यह वाला जो page FAQ वाला, यह आप self study से आपको, criminal procedure bill के बारे में हमने कई बार पढ़ा है, तो यहाँ पर यह topic है, इसके बाद सिलंका के अंदर state of emergency लगी है, economic crisis के बाद सिलंका के बारे में पूरा का पूरा issue details से discussion किया गया है, ठीक है, इसके बाद इंडिया और रशिया के बेच में जो deal हो सकती, fuel को लेकर, defense को ले अगर आप regular touch में हैं, तो यह सारी चीज़े आपको पता होगा, और नहीं भी पता है, तब भी आप इस page को self study से ही पढ़ेंगे, क्योंकि 30 minutes की limit हम रखेंगे, तो फिलाल के लिए the Hindu News Analysis में इतना ही, धन्यवाद जहिन